दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सऊदीया में कौन सा जुर्म करने पर कैदी का सर कलम कर दिया जाता है? और क्या आपको पता है कि नॉर्थ कोरिया में क्राइम करने वाले मुजरिम का पच्चीस हजार लोगों के सामने गला काट दिया जाता है? प्लस क्या आपको पता है कि pakistan में तैंतीस जुर्म ऐसे हैं जिनमें मुजरिम को फांसी की सज़ा दे दी जाती है? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में दी जाने वाली सबसे खौफनाक मौत की सज़ाओं के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। अमेरिका। दोस्तों, वैसे तो अमेरिका दुनिया की सबसे पावरफुल कंट्रीज में से एक है, लेकिन यहाँ क्राइम रेशो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। बेसिकली अमेरिका में ग्यारह ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ खतरनाक मुजरिमों को सजाए मौत दी जाती है। बाकी स्टेट्स में डेथ पेनल्टी की जगह उम्र कैद की सज़ा को प्रेफर किया जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका में हर साल एटलीस्ट बीस लोगों को सजाए मौत के तहत कत्ल किया जाता है। इन क्रिमिनल्स में कातिल, ड्रग डीलर, चाय और इस तरह के दूसरे बड़े क्राइम करने वाले मुजरिम शामिल होते हैं। जब क्राइम साबित हो जाए तो ये जज के ऊपर होता है कि वो किस तरीके से सजाए मौत सुनाता है। अमेरिका के अंदर ज़्यादातर मुजरिमों को दो तरीकों से मौत की सजा दी जाती है, एक इलेक्ट्रिक चेयर और दूसरा लीथल इंजेक्शन। इलेक्ट्रिक चेयर से एक्सिक्यूट करने के लिए मुजरिम को एक चेयर पर बिठाकर बेल्ट्स की मदद से बांधा जाता है। फिर इसके सर पर एक इलेक्ट्रिक हेलमेट पहनाया जाता है जो कि वायर से कनेक्ट होता है। इसके अलावा कैदी की टांगों पर भी इलेक्ट्रिक वायर्स लगाई जाती हैं ताकि मौत जल्द से जल्द हो सके। इसके बाद कैदी के चेहरे को ढांप कर इलेक्ट्रिक स्विच ऑन कर दिया जाता है। दो हज़ार वाट का करंट सिर्फ पंद्रह सेकंड्स के अंदर कैदी को कत्ल कर देता है, लेकिन इसके बावजूद बीस सेकंड मजीद इस करंट को जारी रखा जाता है ताकि कैदी के सारे ऑर्गन्स पूरी तरह डैमेज हो जाएं और मेक श्योर किया जाता है कि कैदी मर चुका है। इसके अलावा अगर मुजरिम को लीथल इंजेक्शन से सजाए मौत देनी हो तो इसके लिए मुजरिम को एक स्पेशल बेड पर लिटाकर बेल्ट से बांधा जाता है। इसके बाद इसे तीन इंजेक्शन लगाए जाते हैं। इनमें सोडियम थायोपेंथल, पेंसरोनियम और पोटाशियम क्लोराइड शामिल होते हैं। जब ये तीनों इंजेक्शन कैदी को लगाए जाते हैं तो दो मिनट के अंदर इसका दिल बंद हो जाता है और हार्ट अटैक की वजह से इसकी मौत वाक़ हो जाती है। लेकिन बहरहाल कैदी के सारे ऑर्गन्स को डेड होने में बीस मिनट लग जाते हैं। वेल, लीथल इंजेक्शन को एक्सिक्यूशन का सबसे इजी वे कंसिडर किया जाता है, क्योंकि इस तरीके में जब पहला इंजेक्शन दिया जाता है तो कैदी बेहोश हो जाता है और फिर दूसरे केमिकल इंजेक्ट करके इसे बेहोशी में ही मार दिया जाता है। एनीवे, जो भी हो, ये सीन वाकई में किसी नाइटमेयर से कम नहीं होता। सऊदी अरब। दोस्तों, आप सबने ये बात सुनी होगी कि सऊदी अरब में लॉज बहुत ही स्ट्रिक्ट हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे कि मार्च दो हज़ार बाईस में सऊदीया के अंदर इक्यासी लोगों को एक ही दिन में सजाए मौत दी गई थी। वेल, सऊदीया में अगर कोई बंदा ड्रग डीलिंग, रेप, मर्डर, गद्दारी और इवन हम जिन्स परस्ती में भी पकड़ा जाए तो इसे सजाए मौत दे दी जाती है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदीया में हर साल सौ से ज़्यादा लोगों को एक्सिक्यूट किया जाता है। वैसे तो इस तरह के जुर्म करने वाले लोग सजा के लायक होते हैं, लेकिन सऊदीया में मुजरिमों को सिर्फ सजाए मौत ही नहीं दी जाती बल्कि इबरत का निशान बनाया जाता है। सबसे पहली बात तो ये है कि सऊदीया में सजाए मौत आम लोगों के सामने दी जाती है। It means कि सारा इलाका कैदी को मरते हुए देखने के लिए आ सकता है। कई एक्सट्रीम केसेस में तो बाकायदा मुजरिमों को एक साथ सजा दी जाती है ताकि लोग इनकी मौत को देखकर इबरत हासिल कर सकें। वेल सज़ा देने के लिए कैदी को सबसे पहले एक मैदान में लाया जाता है जिसके इर्द गिर्द कई लोग जमा होते हैं। इसके बाद एक जल्लाद तेज धार वाली तलवार लेता है और कैदी को बिठाकर इसका सर कलम कर देता है। ये सीन इतना टेरिफाइंग होता है कि इसे देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इवन कई रेप के केसेस में तो एक क्रेन मंगवाकर मुजरिमों को सरेआम लटका दिया जाता है ताकि लोग बुरे काम का अंजाम देख सकें और कोई बंदा ऐसा क्राइम करने के बारे में सोचे भी नहीं। दोस्तों, पिछले चंद सालों में pakistan के अंदर क्राइम रेशो काफ़ी इंक्रीज हो गई है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि कुछ अरसे पहले एक साल के अंदर 326 कैदियों को मौत की सज़ा सुनाई गई थी। मोस्टली pakistan के अंदर मौत की सज़ा 302 एक्ट के तहत दी जाती है, लेकिन सिर्फ कत्ल ही ऐसा जुर्म नहीं है जिसकी वजह से सजाए मौत हो सकती है, बल्कि आपको जानकर हैरानगी होगी कि पाकिस्तानी लॉ में 33 ऐसे क्राइम्स हैं जिन पर डेथ पेनल्टी अप्लाई होती है। इनमें rape, women assault, drug smuggling, अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी, बच्चों की किडनैपिंग और गद्दारी जैसे क्राइम शामिल हैं। वेल उन्नीस सौ सैंतालीस में जब pakistan आज़ाद हुआ था उस वक्त सिर्फ मर्डर और गद्दार को ही सजाए मौत दी जाती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन क्राइम्स में इजाफा होता गया और डेथ पेनल्टी के केसेस बढ़ते गए। pakistan के अंदर कैदी को सजाए मौत देने का सिर्फ एक ही तरीका है और वो है फांसी। जब किसी मुजरिम को फांसी देनी हो तो इसे एक स्पेशल प्लेटफॉर्म पर हाथ और पांव बांध कर खड़ा किया जाता है। इसके बाद कैदी के फेस को ब्लैक कपड़े से कवर करके इसके गले में फंदा डाल देते हैं और फिर कोर्ट के ऑर्डर दिए हुए एग्जैक्ट टाइम पर जलाद इसे लटका देता है। इस मेथड से कैदी को मरने में कम से कम चार मिनट लग जाते हैं और ये एक्सिक्यूशन के सबसे पेनफुल वेज में से एक है। नॉर्थ कोरिया। दोस्तों, आप सब नॉर्थ कोरिया को तो जानते होंगे। इस कट्टे ने पूरे मुल्क को लिविंग हेल बना रखा है। इस मुल्क में तो ऐसे कामों पर भी मौत की सजा हो जाती है जो अगर दूसरे मुल्कों में किया जाए तो वहां अम्मी से भी डांट नहीं पड़ेगी। वेल फर्स्ट ऑफ ऑल तो पिछले महीने अगस्त में किम जोंग उन ने तीस हाई रैंकिंग पॉलिटिशियंस को मौत की सजा का हुक्म दिया था क्योंकि नॉर्थ कोरिया के योला रिवर में सैलाब आया और किम के मुताबिक मुल्क को नुकसान इसलिए हुआ क्योंकि इन लोगों ने अपनी ड्यूटी सही से सरंजाम नहीं दी थी। इसके अलावा अगर नॉर्थ कोरिया में कोई किम या इसके अब्बे की पिक्चर की रिस्पेक्ट ना करे, बिना परमिशन इंटरनेट यूज करने की कोशिश करे, बाहर के ड्रामे या मूवीज देखे मुल्क से भागने की कोशिश करे और इवन थोड़ी ज्यादा चोरी भी कर ले तो इस जुर्म में राइट अवे इसे मौत की सजा दे दी जाती है। इसके अलावा बड़े क्राइम्स की तो बात ही ना करें क्योंकि वहां तक तो ये मोटी चमड़ी बंदे को पहुंचने ही नहीं देती। एनीवे, नॉर्थ कोरिया में मौत की सजा देने के तीन मेजर तरीके हैं। इनमें हेड कटिंग, फायर स्क्वाड और हैंगिंग शामिल हैं। और आपको बताता चलूं कि ये तीनों सजाएं देने के लिए सबसे पहले एक मैदान में कम से कम पच्चीस हजार लोगों को जमा किया जाता है ताकि वो मुजरिम की भयानक मौत को देखकर इबरत हासिल कर सकें। जब पूरा इलाका जमा हो जाता है तो कैदी को लाया जाता है और सरेआम इसका गला काट देते हैं, या फिर एक टीम इस पर गोलियां बरसा के इसे मार देती है, या फिर इसे सबके सामने फांसी पर चढ़ा दिया जाता है। ये रियली अनबिलीवेबल है।
चाइना। दोस्तों, सजाए मौत के मामले में चाइना दुनिया में सबसे आगे है। उसकी रीज़न ये है कि चाइना में उन क्राइम्स पर भी मौत की सज़ा मिल जाती है जो दूसरे ममालिक में बिल्कुल आम होते हैं। और एक एस्टीमेट के मुताबिक हर साल एक हज़ार से भी ज़्यादा लोगों को चाइना में सजाए मौत दी जाती है और सजाए मौत में हर तरह के लोग शामिल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल 2022 में चाइना के एक पॉलिटिशियन जिसका नाम फू जिंग हुआ था, इसे रिश्वत लेने के जुर्म में सजाए मौत दी गई थी। इसके अलावा चाइना में ह्यूज फ्रॉड, करप्शन, गद्दारी, फौज से भागने, बॉम्बिंग, पॉलिटिक्स के बारे में क्रिटिसिज्म करना और इवन किसी गैर मुल्की शख्स को चाइना में इलीगल तरीके से लाने वाले को भी सजाए मौत दी जाती है। यही वजह है कि चाइना में दुनिया के सबसे ज्यादा कैदी मारे जाते हैं। वेल बेसिकली चाइना में कैदियों को दो तरीकों से एग्जीक्यूट किया जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ज्यादातर कैदियों को लीथल इंजेक्शन के जरिए मारते हैं, लेकिन कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिनमें क्रिमिनल का जुर्म बहुत ही बड़ा होता है। ऐसी सिचुएशन में कैदी को जेल के खुले मैदान में ले जाते हैं और एक पूरी टीम गन उस पर तान देती है। इसके बाद ये चार से छह लोग तब तक उस कैदी को गोलियां मारते रहते हैं जब तक इसकी डेथ नहीं हो जाती। इवन 2014 में एक चाइनीज बिलीनियर जिसका नाम लियू हान था, इसे भी फायरिंग स्क्वाड के जरिए सजाए मौत दी गई थी। सो चाइना के अंदर बंदा चाहे कितना ही अमीर और पावरफुल क्यों ना हो, वो कैपिटल punishment से नहीं बच सकता।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider Tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।